Under 19 T20 Challenger Trophy के Day 2 में दो मुकाबले खेले गए क्या कुछ हुआ उन मुकाबलों में चलिए जानते हैं हम हमारे special segment में अगर पहले match के हम बात करें तो पहला match खेला गया India C और India D के बीच में तौस चीज कर India D ने सबसे पहले गेंदबादी करने का फैसना लिया और 110 रनों पे उन्होंने इंडिया C को रोका पर उन टार्गेट चेज नहीं कर पा India D जिसके चलिए उन्होंने 11 रन से इस match में जो है वो हार का सामना किया फर्स्ट इनिक्स की हम बात करते हैं गोंगड़ी त्रिशा और अर्चना देवी ने अच्छा प्रजर्शन दिखाया बल्ले से इस match में और नाजला ने तीम विकेट शटकाय हाँ पे इंडिया D के लिए पर चेस करते पर हमने देखा कि इंडिया D की बैंटिंग यूनिट ने फिर एक बार महाँ पे थोड़ा स्ट्रगल किया हर्ली गाला और याशिता सिंग ने जरूर कोशिश की पर शायद वो कोशिश काफी नहीं थी जिसके चलते ग्यारा रनों से शॉट रह गई भापे इंडिया D और इंडिया C ने वो मैच जीत लिया आगे बढ़ते हैं बात करते हैं हम दूसरे मुकाबले की दूसरा मुकाबला खेला गया इंडिया A और इंडिया B के बीच में इंडिया A ने टॉस जीत कर बल्ले बाजी करने का फैसला लिया और वो टोटल डिफेंड नहीं कर पाए जिसके चलते इंडिया B ने वो मैच जीत लिया फिर अगर हम बात करें तो फिर एक बार सोनिया मेंदिया लाइम लाइट में दी पिछले मैच में उन्होंने अच्छा प्रदर्शन दिखाया था गेनल और बल्ले दोनों के साथ और इस मैच में भी बल्ले के साथ वो चंकी हाइस रण गेटर रही वो टीम के लिए पर फिर अगर हम सेकेंड इनिंस की ओर बड़े तो इंडिया B से हमने वहाँ पे ठेका कि श्वेता सेरावत से फिर एक बार अच्छा प्रदर्शन आया बल्ले से जिसके चलते टीम ने वो टार्गेट चेस करके इस मैच में तीम वि प्रदर्शन आया बेमें से कुले जो में से जो में से जो इसाओ